तो जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के एक नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे, जैसे कि आपने थंबनेल में देखा था कि अगर आप भी 10th पास करते हैं तो पहले ऑनलाइन आवेदन करना होता था, उसके बाद से जो है आप अपना को आपका अगर फर्स्ट डिवीज़न आते हैं, आपका लिस्ट में नाम होता था तो आप जो है आपको 10,000 रुपये जो मिल जाते थे ऑनलाइन आवेदन करने के बाद। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब यहाँ पे जो है सिस्टम को चेंज कर दिया गया, नया नियम लागू कर दिया गया, एक अपडेट ला दिया है कि अगर आप फर्स्ट डिवीज़न से पास करते हैं, अगर आपका नाम भी लिस्ट में आता है तो आपको जो आवेदन करने की कोई आवश्यकता नहीं है। जैसे ही आपका रिजल्ट जारी होगा उसके बाद फर्स्ट डिवीज़न अगर आपका रैंक रहता है तो आपके जो अकाउंट में सीधा भेज दिया जाएगा। तो क्या क्या प्रोसेस है, सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे जो ये पेपर जो हिंदुस्तान का पेपर कटिंग है, यहाँ पे देख सकते हैं हिंदुस्तान का पेपर कटिंग है, ठीक। उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा गया है कि मैट्रिक प्रोत्साहन राशि को जो है नहीं करना होगा आवेदन, अब जो आवेदन नहीं करना होगा। तो चलिए विस्तार से इसको जान लेते हैं। तो देखिए इसमें क्या बताया, वीडियो को थोड़ा सा हम जूम करते हैं। यहाँ पे बताया गया, सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं कि पटना द्वारा जो यहाँ पे जारी किया गया है कि राज्य सरकार मुख्यमंत्री विद्यार्थी प्रोत्साहन योजना और मुख्यमंत्री बालक प्रोत्साहन योजना में बड़ा बदलाव करने जा रही है, ठीक ना। इसके लिए अब बच्चों को कोई भी जो आवेदन जो नहीं करना होगा। प्रोत्साहन राशि अब सीधे आपके बैंक खाते में भेज दी जाएगी, यानी कि आपको पहले आवेदन करना होता तो अब जो आवेदन नहीं करेगा। तो क्या क्या प्रोसेस है यहाँ पे देखते हैं। उसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि आपका जो अकाउंट में पैसा डायरेक्ट भेज दिया जाएगा। देखिए ये जो नियम जो लागू हो रहा है वो वर्ष 2024 में जो परीक्षा फल प्रकाशित होगा, यानी कि 2023 में नहीं, अभी जो 2023 में जो भी रिजल्ट आया हुआ है इनको ऑनलाइन आवेदन करना ही होगा। लेकिन अगर कोई विद्यार्थी अभी 10th में है और 2024 में उसका एग्जाम होगा और 2024 में उसका रिजल्ट आएगा, उसके लिए यहाँ पे बताया गया कि वर्ष 2024 में जो परीक्षाफल प्रकाशित होगा उसमें नई व्यवस्था लागू रहेगी। और इसमें व्यवस्था जो लागू रहेगा इसमें बताया गया है विभाग ने इस योजना पर काम शुरू कर दिया है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने समन्वय बनाकर इस योजना को मूर्त जो रूप दिया जाएगा, ठीक है ना। पिछले साल जो है लगभग 4.25 लाख जो है लड़के लड़कियों को जो है प्रोत्साहन राशि लगभग इतना करोड़ रुपए जो राशि दिया गया था, और इस बार जो लगभग इतना करोड़ रुपए राशि देने का जो एक अनुमान जो है लगाया गया, ठीक। और यहाँ पे यह भी बताया गया कि राज्य यानी कि समय जो है राज्य सरकार प्रथम श्रेणी में जो फर्स्ट डिवीजन से पास करते हैं उसको जो है बच्चे को 10-10 हज़ार रुपया प्रोत्साहन राशि दिया जाता है, और ये यह तरह से एक छात्रवृत्ति ही है। तो अभी 2023 में या 22 इससे पहले जितना भी होता था तो ऑनलाइन आवेदन करना होता तो उसके पास आपके अकाउंट में 5 से 10 रोज के अंदर तक में आपके जो अकाउंट में पैसा आ जाते थे। लेकिन अगर कोई विद्यार्थी 2024 में पास करता है उनको आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। क्या क्या आवेदन अगर नहीं करेगा तो फिर उसके अकाउंट में पैसा कैसे आएगा, ये भी हम यहाँ पर जान लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए बताया गया है कि 10-10 हज़ार रुपया जो आपको मिलेगा अगर कोई फर्स्ट डिवीजन से पास करता है, ये एक प्रोत्साहन राशि है, इसे आप एक तरह से छात्रवृत्ति भी बोल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए परीक्षा के समय ही ले ली जाएगी जानकारी, आपका जो एग्जाम सेंटर में एग्जाम होगा उस समय ही आपसे जानकारी लिया जाएगा। क्या क्या जानकारी लेगा यहाँ पे देखेंगे। इस साल से यानी कि इस साल मैट्रिक परीक्षा फॉर्म भरने के समय, यानी कि जब आपका मैट्रिक का फॉर्म भरेंगे तो बच्चे से पूरी जानकारी ले ली जाएगी। स्कूल द्वारा आपका जो है पूरी तरह से जानकारी लिया जाएगा, जिसमें जो है आपके बैंक खाते का विवरण होगा और आधार का विवरण होगा, तमाम जानकारी होगी। इससे जो अगले साल यानी कि 2024 में जब इसका एग्जाम होगा उन्हें प्रोत्साहन राशि मिलेगी। तो किसी प्रकार की जानकारी यानी किसी प्रकार की जो है ना जानकारी लेनी नहीं होगी। 2024 में अभी जो है 2000 जैसे कि अभी जो है क्या 2023 है, अभी जो विद्यार्थी 10 में है और इस समय जब आप मैट्रिक का फॉर्म परीक्षा फॉर्म भरेंगे उसी समय आपका जो बैंक का विवरण और आधार का संख्या विवरण आपका ले लिया जाएगा। जब आप 2024 में पास कर जाते हैं, फर्स्ट डिवीजन रैंक में आते हैं, अच्छा नंबर आपका परसेंटेज होता है, अगर आपका भी लिस्ट में नाम होता है, अगर आपको भी 10,000 रुपये मिलने को होगा तो उस समय आपसे जो है कोई भी जानकारी नहीं लिया जाएगा, यही सी जानकारी से आपका हो जाएगा जो परीक्षा फॉर्म भरते समय आपसे लिया गया था, ठीक, यहाँ से हो जाएगा, ठीक। और इसमें यह भी बताया गया इससे अगले साल जब उन्हें प्रोत्साहन राशि मिलेगी तो किसी प्रकार की जो है और जानकारी नहीं लेनी होगी। परीक्षा विद्यालय परीक्षा समिति से पुष्टि होने के बाद उनके सीधा जो है बैंक खाते में भेज दिया जाएगा। तो आपका लिस्ट में नाम आएगा, आपके जो है स्कूल से डायरेक्ट वो जो है अपना जो है जानकारी ले लेंगे। अगर आप फर्स्ट डिवीजन से पास करते हैं तो आपके अकाउंट में डायरेक्ट जो है पैसा ट्रांसफर कर दिया जाएगा। पास होने के बाद आपको कोई भी चीज़ का ऑनलाइन आवेदन करने की आवश्यकता नहीं रहेगी। और यहाँ पे देखिए, हमें बताया गया कि हमारा प्रयास है कि हम अगले वर्ष से ऐसा अभ्यर्थी को परीक्षा फल प्रशासन के बाद यानी जैसे ही रिजल्ट आएगा उनके जो खाते में पैसे भेज दिए जाएंगे। बच्चों को भी जो है फिर से आवेदन की प्रक्रिया से नहीं गुजरना होगा। तो आपको आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। जब आप फॉर्म भरेंगे 10 का यानी कि इस साल, तो आपका जो बैंक और आधार का विवरण ले लिया जाएगा और आपके डायरेक्ट अकाउंट में पैसा भेज दिया जाएगा। आप चाहते हैं तो इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। हम कुछ इस तरह से वीडियो को कर देते हैं ताकि आप भी पढ़ सकें। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। वीडियो के लास्ट तक देखने के लिए thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।